यहाँ भी आप देख सकते हैं दो वोल्टेज मिल रहे हैं।
चार कपलर लगे हुए हैं।
आप देख सकते हैं मोटर चल चुकी है,
यह सर्किट अगर खुद खराब हो गया तो अभी सेम प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी।
तो यह भी अभी स्विंग कर रही है।
जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है राज, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल electric locha. जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास यह सैमसंग का पीसीबी है और यह इंडोर का पीसीबी है साथियों। और आप देख सकते हैं इसकी डिस्प्ले भी हमारे पास है। इसमें प्रॉब्लम ऐसी आ रही है, जब हम इसमें पावर देते हैं तो यह बीप तो देता है लेकिन कुछ रिस्पॉन्स नहीं देता है। इसका बटन भी काम नहीं करता है, रिमोट भी काम नहीं करता है और ये ब्लोअर मोटर को भी ऑन नहीं करता है, आउटडोर को भी ऑन नहीं करता, कुछ भी नहीं करता, खाली एक बीप देता है।
तो आप देख सकते हैं इसमें एक बीप आई है, इसके बाद इसमें डिस्प्ले वगैरह कुछ नहीं आ रही है। हम इसे चेक करेंगे, इसकी सप्लाई तो इसका मतलब ऑन हो रही है।
तो साथियों आप देख सकते हैं यह इसकी एस एम पी एस है और एस एम पी एस में एक आई सी होती है। तो इसमें आपको दिखाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टी ओ पी दो सौ तिरपन टॉप दो सौ तिरपन पी एन आई सी है जो इसमें लगी हुई है। अगर ये ऊपर से ख़राब हो जाती है, डैमेज हो जाती है, तो आप इस बोर्ड की वीडियो से ये देख पाएंगे कि इसमें कौन सी आई सी एस एम पी एस में लगी हुई है। तो साथियों जैसा आप देख सकते हैं यह इसमें एक छोटा सा कपलर लगा हुआ है। यह अगर ख़राब हो जाएगा तो यह बोर्ड ऑन ही नहीं होगा, क्योंकि यह कपलर मेन सेंस करने के लिए लगा हुआ है, मेन सेंस करने के लिए। तो मेन सेंस होगी ही नहीं तो बोर्ड ऑन होगा क्यों? माइक्रो कंट्रोलर को लगता रहेगा कि मेन नहीं आ रही है, वोल्टेज आ रही है लेकिन मेन नहीं आ रही है, इसलिए पीसीबी ऑन नहीं होगा। ये पीसीबी जैसा साथियों आपको बताया सैमसंग का है और इसमें डिस्प्ले अभी नहीं आ रही है और यह ऑन करने से ऑन भी नहीं हो रहा है।
यहाँ पहले हम वोल्टेज चेक करते हैं क्या मिल रहे हैं। तो यहाँ पर तो वोल्टेज हमें नहीं मिल रहे हैं साथियों। दूसरे कैपेसिटर पर चेक करेंगे, यहाँ भी एक कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर पर चेक करेंगे। यहाँ भी आप देख सकते हैं दो वोल्टेज मिल रहे हैं और ये ग्राउंड है और यहाँ पर वी सी सी है, तो हम यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पर भी हमें वोल्टेज नहीं मिल रहे हैं। तो इसमें हमें वोल्टेज मिल ही नहीं रहे हैं, तो ये डिस्प्ले इसलिए चलेगी कहाँ से साथियों। तो हम इसको साइड करके यहीं देखेंगे क्या हमें कनेक्टर में वोल्टेज मिल रहे हैं। ये इसका कनेक्टर है साथियों, और कनेक्टर में हम वोल्टेज चेक करेंगे तो आप देखेंगे कनेक्टर में हमें वोल्टेज मिल रहे हैं। इसके जो साथियों ख़राब होने का कारण है वह है इस पे बहुत सारी रस्ट आई हुई है, सल्फ़र आया हुआ है और ये ख़राब मौसम की वजह से हुआ है। तो यहाँ पर साथियों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ब्लैक ब्लैक रस्ट आई हुई है, मॉइस्चर की वजह से ऐसा हुआ है। जहाँ ख़राब वेदर होता है वहाँ के पीसीबी में ऐसी शिकायत आती है। तो ये हम यहाँ से रिसोल्डर करेंगे पहले, फिर देखते हैं क्या होता है, प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। पहले हम यहाँ अच्छे से पेस्ट लगाएंगे और थोड़ा इसको स्क्रैच भी करेंगे ताकि हम दोबारा सोल्डरिंग करें तो अच्छे से हो सके। तो सबसे पहले तो साथियों हम यहाँ पर रीसोल्डरिंग करेंगे और सभी पिन हम रीसोल्डर करेंगे क्योंकि थोड़ी थोड़ी रस्टिंग सभी पिनों में आई है। तो थोड़ा साथियों हम इसे क्लीन भी करेंगे देखने के लिए कि और भी कहीं इस तरह की प्रॉब्लम तो नहीं है जहां से ड्राई सोल्डरिंग हो सके। अभी आप देख सकते हैं इस तरह से हमने यहाँ पर सोल्डरिंग की है तो बिल्कुल अच्छे से ये पिन सोल्डर हो गई है। अब हम डिस्प्ले कनेक्ट करके देखते हैं क्या होता है। तो पहले हम इसे कनेक्ट कर देंगे कनेक्टर में और हम ऑन करेंगे इसे, ऑन होती है या नहीं होती है। तो आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुकी है डिस्प्ले और ये आप देख रहे हैं कितनी स्मूथ ऑन है, यानी ब्लिंकिंग भी नहीं दिखाई दे रही है। तो डिस्प्ले आईसी की, ये जो डिस्प्ले आईसी है इसकी स्पीड काफ़ी फास्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर वाली एलईडी भी ग्लो कर रही है। ऑफ ऑन करके देखते हैं, हाँ ऑन ऑफ स्विच भी काम कर रहा है, ऑन हो गई। तो ये पीसीबी ये आप देख सकते हैं अभी ये एरर भी देने लग गया है, ई वन का ई वन का एरर आ रहा है इसमें।
तो साथियों अगर इस पीसीबी में ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि डीसी मोटर ऑन नहीं हो रही है, पीसीबी ऑन हो रहा है, डिस्प्ले आ रही है लेकिन मोटर ऑन नहीं हो रही है, तो उसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर चार कपलर लगे हुए हैं। इन चार कपलर में से तीन कपलर आप देख सकते हैं, तीन कपलर ये मोटर के लिए हैं। पहला कपलर आप देख सकते हैं पंद्रह वोल्ट ऑन करने के लिए, अगर पंद्रह वोल्ट मोटर पर नहीं आएगी तो मोटर नहीं चलेगी, तो पहला कपलर पंद्रह वोल्ट ऑन करने के लिए है। कपलर एक ट्रांजिस्टर को ऑन करेगा और ट्रांजिस्टर पंद्रह वोल्ट आउटपुट देगा और वो मोटर के कनेक्टर पर जाएंगे। और दूसरा आप देख सकते हैं सेकंड जो कपलर लगा हुआ है वह वी एस पी वोल्टेज के लिए है। वी एस पी वोल्टेज जब आएंगे जीरो वोल्ट से स्टार्ट होकर साढ़े छः वोल्ट तक जाते हैं, तो जब वी एस पी वोल्टेज आएंगे तभी मोटर चलेगी। अगर वी एस पी वोल्टेज नहीं आएंगे तो मोटर नहीं चलेगी। तो अगर यह वाला कपलर ख़राब हो गया तो मोटर नहीं चलेगी क्योंकि वी एस पी वोल्टेज नहीं आएंगे। तो डीसी मोटर हो या एसीपीजी मोटर हो, जब मोटर घूमती है तो फीडबैक की फॉर्म में फ्रिक्वेंसी जनरेट करती है, पल्सेस जनरेट होती हैं। तो यह पल्सेज अगर माइक्रो कंट्रोलर को नहीं मिलेंगे तो मोटर थोड़ी सी चलेगी और मोटर थोड़ी सी चलने के बाद बंद हो जाएगी। तो यह कपलर मोटर के फीडबैक को माइक्रो कंट्रोलर तक पहुंचाने का काम करता है। अगर मोटर एक बार स्टार्ट होती है और तेज़ चलती है फिर बंद हो जाती है या फिर स्टेबल स्पीड पर नहीं चलती, तो यह वाला कपलर आपको चेंज कर देना है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। या फिर कपलर से रिलेटेड कुछ पार्ट्स चेक कर लेने हैं या चेंज कर देने हैं। तो अभी साथियों आप देख पा रहे हैं छोटा सा पीसीबी है, एसएम ट्रांसफार्मर के पास में लगा हुआ है। स्विच मोड ट्रांसफार्मर के पास में जो ये छोटा सा सर्किट लगा हुआ है, यह ओवर वोल्टेज डिटेक्ट करता है और ओवर वोल्टेज डिटेक्ट की कंडीशन में ये मोटर को चलने नहीं देता है। अगर पीछे से हाई वोल्टेज आ रही है तो यह क्या करेगा, ब्लोअर मोटर को बंद कर देगा। आप ऐसा सोच सकते हैं कि ये तो अच्छी बात है कि अगर पीछे से हाई वोल्टेज हो गई तो मोटर बंद हो जाएगी, तो ख़राब होने से बच जाएगी। लेकिन यह सर्किट अगर खुद ख़राब हो गया तो अभी सेम प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। इस सर्किट के ख़राब होने से मोटर चलेगी ही नहीं, ब्लोअर मोटर ऑन ही नहीं होगी। अगर ये नेगेटिव पास करने लग जाएगा तो ये वी एस पी पर वोल्टेज जनरेट नहीं होने देगा, जिसकी वजह से मोटर चलेगी नहीं। अगर ऐसा होता है तो इस सर्किट को आप चेक कर सकते हैं, इसके रेजिस्टेंस वगैरह चेक कर सकते हैं। तो अगर आप इस सर्किट को रिमूव भी कर देंगे, निकाल देंगे पीसीबी से, तो भी आपकी मोटर चल जाएगी अगर इसकी वजह से बंद है तो।
तो फाइनली साथियों हम इसमें मोटर चला कर देख लेते हैं, डीसी मोटर इसमें चलती है या नहीं चलती है। आप देख सकते हैं यह हमारी डीसी मोटर है और यहाँ पर ये डीसी मोटर का कनेक्टर है इस तरह से, और ये इसकी डिस्प्ले है। हम इसे यहाँ रख देते हैं और देखते हैं मोटर चलती है या कुछ और भी प्रॉब्लम इसमें बची है।
तो हम देखते हैं इसमें मोटर रन करती है या नहीं करती है। तो आप देख सकते हैं मोटर इसमें स्टार्ट हो चुकी है और स्विंग मोटर, हाँ स्विंग मोटर भी इसमें चल रही है।
स्विंग मोटर, पहले स्विंग मोटर भी इसमें नहीं चल रही थी। तो आपने देखा कभी कभी बहुत ही आसानी से पीसीबी रिपेयर हो जाते हैं, बहुत छोटी छोटी प्रॉब्लम कई बार उनमें देखने के लिए मिलती है। तो इसलिए कभी भी पीसीबी से डरना नहीं है, उसको रिपेयर करना है। हमारी वीडियो देखिए, सीखिए। हमारा मेन मोटिव वीडियो बनाने का यही है कि हम वीडियो के माध्यम से ही सभी को सिखा सके जो हमें आता है। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट क्लास मोटर चल रही है। पीसीबी अब कोई एरर भी नहीं देगा क्योंकि इसमें आउटडोर से रिलेटेड एरर नहीं होता है। इसका आउटडोर कम्युनिकेशन कोई भी सेंड ही नहीं करता है। आउटडोर के पास सेंड करने का ऑप्शन नहीं है और इंडोर के पास रिसीव करने का ऑप्शन नहीं है कम्युनिकेशन का। क्या क्या फॉल्ट साथियों इसमें कॉमनली आते हैं वो हमने बता दिए हैं। फिर मिलेंगे एक नई इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज की वीडियो में साथियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।